नमस्कार, हमारे खास कार्यक्रम क्या हाल है में आपका स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं डीजल की। पेट्रोल के दामों में लगातार इजाफा हो रहा है, लेकिन डीजल के दाम जब बढ़ते हैं तो कितना अधिक असर होता है, पेट्रोल से अधिक असर क्या डीजल के दाम बढ़ने से, डीजल के रेट बढ़ने से होता है, इस पर ही आज हम क्या हाल के जरिए लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। और सबसे पहले शुरुआत करते हैं आ, कार वाले भैया से। भैया क्या हाल है आपका?
बस बढ़िया भैया।
बढ़िया है। अभी तक तो हम बात कर रहे थे पेट्रोल पेट्रोल बढ़ रहा है, अब तो डीजल भी शतक मार चुका है।
बहुत परेशानी होती है डीजल भराने में। अभी पहले नाइन्टी टू भराया तभी चार दिन पहले, अब हंड्रेड पहुंच गया है।
हम्म
मतलब पाँच दिन में इतना बढ़ गया, अभी एक आठ दिन में डीजल।
नाइन्टी टू रुपये लीटर था।
अभी बस कुछ दिन पहले ही भराया था, मतलब पाँच दिन पहले ही, आठ दिन भी नहीं हुए, अब हंड्रेड हो गया है।
तो ये कहा जाता है कि कार वालों को तो फर्क नहीं पड़ता, क्या फर्क पड़ता है?
बहुत फ़र्क पड़ता है। सीधा सीधा हज़ार रुपये का एक्स्ट्रा डीजल भराना पड़ेगा। तो आप आप ही बताइए, पहले ये गाड़ी चार हज़ार साढ़े चार हज़ार रुपये फुल होती थी, अब साढ़े पाँच हज़ार रुपये फुल होती है गाड़ी।
कार वाले भैया हैं और सीधे तौर पर बता रहे हैं कि जब गाड़ी का टैंक फुल कराना है तो हज़ार रुपये बढ़ गया। जी,
नब्बे रुपये में गाड़ी का फुल टैंक हुआ है। इसके जस्ट आठ दिन पहले भराया था तो फोर थाउजेंड टू हंड्रेड में गाड़ी फुल हो गई थी
चार हज़ार दो सौ में टैंक फुल हो गया था आपका, अब पाँच आठ दिन पहले,
आठ दिन पहले। अब five thousand two hundred ninety rupees में फुल हुआ,
यानी सीधे तौर पर हज़ार रुपये।
हज़ार रुपये।
आ, हम देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, हम प्रैक्टिकली बात करें तो जो पैसों में डीजल बढ़ रहा है, लेकिन सप्ताह भर की बात बात करें तो जिस तरह बताया जा रहा है कि ए, आ, इससे पहले जब टैंक फुल कराया था तो चार हज़ार दो रुपये दो सौ रुपये में टैंक फुल हो चुका था, लेकिन आज की बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ नब्बे रुपये में टैंक फुल हुआ है। और आ, जी
हमने जब से भरवाना चालू किया है गाड़ी में, हमने गाड़ी में फोर्टी नाइन रुपीज़ से डीजल अब भराती है। पिछले छः सालों में डीजल डबल से ऊपर हो गया, मतलब सिक्सटी रुपीज़ एक्स्ट्रा बढ़ गया।
ये व्यथा सुन रहे हैं आप उन लोगों के बारे में जिनके बारे में कहा जाता है कि कार है, लग्जरी कार है, उनको आ, पेट्रोल और डीजल के आ, रेट बढ़ने से फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन हम पहली प्रतिक्रिया की बात करें तो सीधे तौर पर जो प्रतिक्रिया निकल कर सामने आई है वो कह रहे हैं कि फ़र्क तो साफ पड़ता है, क्योंकि डीजल जो टैंक फुल कराना है तो सीधे तौर पर हज़ार रुपये का फटका इस बार लगा है और वो जिस तरह की प्रतिक्रिया निकल कर सामने आ रही है आप सुन पा रहे हैं। फिलहाल हम बात करें, पेट्रोल पंप पर मौजूद हैं और यहाँ पर जितने संख्या में टू व्हीलर्स हैं, फोर व्हीलर भी उतनी ही अधिक यहाँ पर दिखाई दे रही हैं। क्या हाल है भैया आपका?
भैया बहुत बुरा है।
जी, क्या करते हैं आप?
गाड़ी चले है, गाड़ी चलाते हैं
अच्छा, चला गाड़ी चलाते हैं आप। कुछ ज़्यादा महंगा हो गया डीजल क्या लगा?
बहुत ज़्यादा।
आपको तो कोई फर्क पड़ना नहीं, आपको तो
हमारे को नहीं, मगर हमारे सेठ लोगों को तो फर्क पड़ रहा है, पैसे वो तो बढ़ नहीं रहे अपने, जो पेमेंट बढ़ना चाहिए गाड़ी की वो तो बढ़ नहीं रही है, ये जरूर बढ़ रही है।
हम्म हम्म
और वो बढ़ेगी तो हमारी तनख्वाह बढ़ेगी, पेमेंट बढ़े तो। हमारी तो पेमेंट भी नहीं बढ़ रही ना, क्योंकि अब सेठ लोगों का भी कहाँ से मिलेगा पैसा।
मतलब ये बहुत प्रैक्टिकली बात बता रहे हैं आप।
आप खुद बताइए, अगर गाड़ी की पेमेंट बढ़ेगी नहीं, हमारी कहाँ से बढ़ाएगा?
हम्म
वो इंसान पेट्रोल में भी तो है, महंगाई सब बढ़ रही है, है मगर इंसान की तनख्वाह नहीं बढ़ रही है।
हम्म
प्राइवेट नौकरी वालों पर कोई ध्यान नहीं दे रही है,
वो सेठ जी बोल देते होंगे अब मुनाफा ही नहीं हो रहा तो फिर कहाँ से बढ़ेगी।
तो कहाँ से नहीं हो रही है ना, हम खुद देख रहे हैं ना, हमको खुद को मालूम है ना कि उनको कितने मिलते कितने क्या हो रही है, उनको खुद ही देख रहा हम। ये खड़ा हुआ सेठ हमारे।
आप सीधे तौर पर देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं कि आ, ये बात जो है, जो वाहन चालक है वो भी समझ रहे हैं कि वो अपने तनख्वाह बढ़ाने की बात कहें तो किस मुँह से कहें, मुँह से कहते हैं, क्योंकि जो तमाम कैलकुलेशन है वो खुद समझ रहे हैं, सुन रहे हैं। आ, समझते हैं थोड़ा सा और जो बात कही जा रही है कि तनख्वाह साहब नहीं बढ़ पाएगी, आ, ये ड्राइवर कह रहे हैं, लेकिन जो कार मालिक है उनसे चर्चा करते हैं। साहब क्या हाल है आपका?
बस ठीक है सर।
ये हमने बड़ा दिलचस्प देखा कि जो वाहन चालक हैं कह रहे हैं कि हम सेठ जी से कह नहीं पा रहे तनख्वाह बढ़ाने का।
अब क्या करें सर?
क्या परिस्थितियां ऐसी हैं अभी?
अरे पेट्रोल क्या देख रहा हो आप?
आ, मुनाफा आपका जो है, आप भी तो रेट बढ़ा दिए होंगे आपने, तो सीधा सीधा सा फॉर्मूला है ना, रेट नहीं बढ़ाए, ऐसा क्यों?
और टेंडर में जो रेट है वो ही मिलेगा ना सर। टेंडर में रेट है, अब नई गाड़ी की किस्त ही सोलह सत्रह हज़ार तो किस्त जाती।
तो टेंडर के जो रेट हैं इससे डीजल पेट्रोल के दाम से कोई इफेक्ट नहीं होते हैं,
जो तो जो कम में टेंडर डालेगा उसी को मिलेगा भैया। पंद्रह लीटर
तो सीधे तौर पर आपको घाटा है,
घाटा ही है वो तो, और क्या चलाना है, किस्त जा रही वही होते हैं।
है? बस ये काम चल रहा है।
हम कुछ नहीं, कुछ नहीं।
मुनाफा कितना बचा आप इस कारोबार में? नहीं है। तो आप देख पा रहे हैं कि हमने लग्जरी कार जो मालिक है उनसे बात की, वो जो टैक्सी में अपनी गाड़ी चला रहे हैं उनसे बात की, हर कोई यहाँ पर परेशान नज़र आ रहा है। और एक बात तो निकल कर सामने है कि कार वाले भैया हैं तो उन पर भी असर हो रहा है। क्या हाल है भैया आपका?
बहुत बढ़िया।
क्या करते हैं आप?
सिविल इंजीनियर हूँ मैं।
सिविल इंजीनियर हैं। डीजल शतक मार चुका है आप तो,
बर्बाद कर दिया है, गाड़ी चलाने की हिम्मत ख़त्म हो गई है।
क्या बात कर रहे हैं आप? आप तो इंजीनियर आप तो इंजीनियर हैं, आमदनी खूब होगी।
तो महंगा नहीं है साहब, आमदनी खूब है, खर्चे भी तो उसी हिसाब से हैं। और आप आज के टाइम पे देखिए, हर चीज़ की महंगाई देखिए, आप गैस सिलेंडर देख लीजिए, खाने का तेल देख लीजिए, किस चीज़ को छोड़ दिया अपन ने।
ये आप चूँकि इंजीनियर हैं तो जो डीजल के दाम बढ़ते हैं इससे क्या कुछ इफेक्ट पड़ता है क्या?
पूरी हमारी फील्ड में सबसे ज़्यादा इफेक्ट ट्रांसपोर्टेशन पे टिकी है। सबसे ज़्यादा कहानी हमारी ट्रांस स्टील अगर आएगा ट्रांसपोर्ट रायपुर, जबलपुर, हाँ, सीमेंट आएगा राजस्थान, भिलाई, तो सब ट्रांसपोर्ट, जब डीजल के रेट बढ़ेंगे तो सब पे रेट वेरी होने हैं। गुजरात से टाइल्स आ रही हैं, हर चीज़ें हैं,
मतलब पेट्रोल से ज़्यादा घातक डीजल के रेट है।
डीजल डीजल के रेट है, सारा ट्रांसपोर्टेशन पे चार्जेस बढ़ा दिए ना इनने। आज स्टील अस्सी रुपये, सेवेंटी एट रुपीज़ पर केजी, जो कि आपने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा होगा, जो कि फोर्टी रुपीज़ पिछले कोरोना के लॉकडाउन में फोर्टी फोर्टी टू रुपीज़ था, आज के टाइम पे वही एट्टी रुपीज़, फिफ्टी परसेंट का वेरिएशन स्टील में। अब क्या होता है, पूरे रियल एस्टेट इकोनॉमी को हिला के रख दिया है।
देखिए, हम इंजीनियर से समझ रहे हैं कि जब पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते हैं, ख़ासतौर पर डीजल के दाम बढ़ते हैं, तो महंगाई किस तरह से आगे बढ़ती है। और हम बात करें ट्रांसपोर्टेशन की, जो बात करें तो सीधे तौर पर यही कहा जा रहा है कि डीजल पर ट्रांसपोर्टेशन के पूरे तरह से रेट तय होते हैं और डीजल बढ़ता है तो एक तरफा ट्रांसपोर्टेशन के रेट में इजाफा हो जाता है, बढ़ जाते हैं। और हम तमाम लोगों से समझने का प्रयास कर रहे हैं कि जो डीजल की बात करें तो डीजल शतक मार चुका है। ऐसे में जो अब आने वाला समय है उसमें महंगाई में इजाफा होगा, ये बात सब मानकर चल रहे हैं। चलिए थोड़ी पेट्रोल की और बात कर लेते हैं कि पेट्रोल को लेकर लोग क्या सोच रहे हैं। और एक जो हमने ट्रेंड देखा था कि लोग अब लंबे समय से अपनी बाइक फुल नहीं करा रहे हैं, क्या यहाँ पर ऐसा हो रहा है? थोड़ा समझ लेते हैं। क्या हाल है भैया आपका?
बढ़िया है।
बढ़िया है। कितने का डलवाएंगे पेट्रोल?
चार सौ का डलवाओ।
चार सौ का। <laughs> चलिए, महंगाई है बहुत ज़्यादा हो गया है क्या लग रहा है आपको?
अब तो महंगाई हो गई। हाँ, बहुत ज़्यादा हो गई। हाँ,
फिलहाल हम देख पा रहे हैं कि जो हम बार बार हम ट्रेंड की बात करते हैं और देख पा रहे हैं कि सौ रुपये का पेट्रोल यहाँ पर डला है। बाइक आपने फुल कब से नहीं कराई?
फुल तो कभी नहीं कराए, उतना डलवाते हैं जितना अपने डलवा पाऊँ, इतना कैपेसिटी नहीं फुल डलवाने की सर।
नहीं कैपेसिटी,
हाँ, प्राइवेट नौकरी में सर घर परिवार चलाएं या <laughs> पेट्रोल डलवाएं, उतना ही डलवाते हैं जितना एक दिन का हो जाए।
उतना ही डलवाते हैं भाई। आपका क्या हाल है भैया?
क्या सर, सौ का डालना पड़ेगा, आप कैसे काम चला रहा है। और क्या सर, और क्या क्या करें आप।
काम चला रहा है। कहाँ तक जाएंगे इसके रेट, कहाँ तक चले जाएंगे?
सिलेंडर अब अब क्या पता सर, अब कहाँ तक पहुँचेंगे, तो अब वो तो बढ़ ही रहा है, तो वो तो जाएगा दो सौ रोज दो, हाँ जाएगा सर, हाँ वैसा जाएगा दो सौ।
पेट्रोल कहाँ तक पहुँच जाएगा? जाएगा आकलन है कब तक पहुँच जाएगा,
पता बात दो तीन महीने में पहुँच ही जाएगा ये, ज़्यादा देर नहीं लगेगा।
मान के चल रहे हैं आप?
मजदूरी देखेंगे तो आठ घंटे डेढ़ सौ रुपये मिलते हैं, क्या करेगा आदमी। गार्ड की ड्यूटी करता हूँ मैं।
क्या हाल है के जरिए हम समझने का प्रयास कर रहे हैं। आ, और भैया क्या हाल है आपका, क्या हाल है?
ठीक है भैया,
आप पेट्रोल कहाँ तक चला जाएगा, क्या आकलन है?
जहाँ तक भी आए करना तो पड़ेगा,
पड़ेगा, कोई विकल्प नहीं है।
कोई विकल्प नहीं है। प्राइवेट आदमी के लिए कोई विकल्प नहीं, सरकारी नौकरी वाले के लिए विकल्प है।
सरकारी कितनी नौकरियां हैं, गिनी चुनी है?
नहीं, गिनी चुनी हो या कितनी भी हो, लेकिन प्राइवेट आदमी जो नौकरी कर रहा है उसके लिए कोई विकल्प नहीं है, वो गुजारा करेगा अपना जैसे तैसे।
नहीं है।
हैं, सरकारी आदमी के लिए तो हर चीज़ का भत्ता मिल ही जाता है।
देखिए, अब आकलन सीधे तौर पर हो रहा है कि जिस तरह से महंगाई बढ़ती है उसके बाद महंगाई के बीच असर क्या होता है। क्या हाल है भैया आपका?
मत पूछो सर, बहुत बुरी कंडीशन है।
आ, उधर से आते जरा आपसे चर्चा करते हैं। क्या आपका नाम क्या है?
लखन सोलंकी।
लखन भैया, क्या हाल है आपका?
हाल तो पूछो ही मत सर, डीजल पेट्रोल का रेट बता ही रहे हैं, क्या क्या हाल हो सकते हैं,
तो हाल बेहाल है, सुधार कब होगा?
बहुत ज़्यादा, कुछ कह नहीं सकते,
नहीं कह सकते।
क्या कह सकते हैं। अभी बीच में गवर्नमेंट ने रेट कम किए थे, अब वापस से बढ़ा दिए हैं।
हाँ,
फिर डेली कोई उम्मीद नहीं सर, क्यों डेली तो रेट बढ़ते जा रहे हैं,
तो फिर उम्मीद है कम होंगे। हाँ,
हर दिन अस्सी पैसे नब्बे पैसे डेली बढ़ रहा है पर डे।
क्या कहाँ चलती है आपकी गाड़ी है?
ये डिलीवरी में सर। हाँ, कहाँ हो रहा सर, जो बचत मिलती बचती थी अब तो पूरे डीजल में चली जा रही है गाड़ी।
अच्छा, तो मुनाफा तो खूब हो रहा होगा। बचत बचत डीजल डीजल पी रहा है अब।
अब तो क्या गाड़ी का मेंटेनेंस वगैरह जो पहले थोड़ा बचा लेते थे, तब तो पूरा डीजल में जाने लगा है।
हाँ, चलिए, कुछ लग्जरी यहाँ पर गाड़ी है, बड़ी गाड़ी है, उनसे चर्चा करते हैं। भैया क्या हाल है आपका? हेलो भैया। हाँ, <laughs> चर्चा करना नहीं चाह रहे चूँकि डीजल की बात है और कई परिस्थितियाँ भी ऐसी हैं कि सीधे तौर पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे सकते हैं। आ, और समझते हैं यहाँ पर जो लोग मौजूद हैं, लेकिन एक बार फिर हम राजधानी भोपाल में फिर आपको डीजल के रेट बता दें कि इस समय हम यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पर एक सौ एक रुपये सोलह पैसे प्रति लीटर डीजल है। और समूचे Madhya Pradesh की बात करें तो सभी ज़िलों में जो डीजल है वो एक सौ सौ रुपये से ऊपर पहुंच चुका है। किसी भी ज़िले में इससे रेट कम नहीं है, यानी अब सीधे तौर पर कहें तो डीजल ने शतक मार दिया है। और आपका क्या हाल है?
बस बढ़िया ही है। और महंगाई में दिमाग ख़राब है, महंगाई की वजह से दिमाग ख़राब है, हर चीज़ का ही रेट ज़्यादा है।
हुँ? हाँ, दिमाग खराब गर्मी में करोगे तो परेशान हो जाओगे।
अरे तो क्या कर सकते हैं कि एक तो गर्मी और ऊपर से महंगाई।
तो आपको तो तनख्वाह मिलती होगी ना?
तनख्वाह मिलती है उसमें अब ग्यारह हज़ार में क्या होना है, जब तीन चार हज़ार तेल ही पी जाएगी और फिर घर का भी, और फिर क्या बचेगा।
कब से नहीं बढ़ी तनख्वाह आपकी?
तनख्वाह तो अभी बस साढ़े ग्यारह थी, अभी नहीं बढ़ी है,
नहीं बढ़ी, कब से नहीं बढ़ी?
एक साल हो गया अभी तो फ़िलहाल। उससे पहले उसमें उम्मीद अभी कुछ भी नहीं कह सकते, उम्मीद नहीं है,
उम्मीद है अभी? तो दिक्कत यह है कि महंगाई बढ़ गई है, तनख्वाह नहीं बढ़ी, और तनख्वाह बढ़ जाए फिर कोई महंगाई मायने नहीं लगती।
नहीं बढ़ी। महंगाई क्यों मायने नहीं रखेगी, तनख्वाह बढ़ेगी तो ऑलरेडी जाना ही है वहाँ पे महंगाई, और जाएगी जाएगी, ऐसा नहीं है कि नहीं जाएगी।
हम्म
महंगाई का जा अभी पाँच साल पहले क्या थे और अब क्या हाल क्या है, दोनों चीज़ एक ही बात ही चल रही हैं।
हम्म हम्म
पाँच साल पहले ये ये एटी सेवन एटी नाइन था, अब इसी को देख लो एक सौ ग्यारह एक सौ बारह हो गया।
हम्म हम्म
अब उसमें क्या कर सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, बढ़ेगा या घटेगा?
तो अब जो ट्रांसपोर्टेशन है, ये मुनाफे का कारोबार बचा है क्या?
नहीं बचा, अब नहीं बचा।
नहीं बचा।
पहले भी था तो उस जितनी ही लागत इसमें लगती थी पेट्रोल डीजल में, उतना लेबर को मिलता था। अब जितना इसमें लग रहा है तो उस अगर दो हज़ार रुपये डीजल खा रही है और दो हज़ार रुपये अगर कोई बढ़ा रहा है तो मतलब ही नहीं निकल रहा ना किसी चीज़ का। दो हज़ार रुपये तो उनने बढ़ा दिया सामने से, अब दो हज़ार रुपये का यही गाड़ी में डीजल डल गया, तो किस हिसाब से बोलेंगे हमें ज़्यादा मिल रहा है।
तो ये आप सीधा सा फार्मूला समझ सकते हैं कि जिस हिसाब से महंगाई में इजाफा हो रहा है उस हिसाब से लोगों की तनख्वाह नहीं बढ़ पाई है, उस हिसाब से जो कारोबार है उसमें ग्रोथ नहीं है और यही कारण है कि लोग इस बात को लेकर परेशान हैं, क्योंकि जो मुनाफा है सीधे सीधे लोग उससे प्रभावित हैं, उससे परेशान हैं। लेकिन हम बात करें तो अभी तो जो पेट्रोल और डीजल के रेट जिस तरह से हर दिन बढ़ रहे हैं, अभी तो और आगे बढ़ेंगे। आपका क्या हाल है भैया?
बस बढ़िया है, क्या रहेंगे,
बढ़िया है। हर दिन बस देख लेते होंगे आपकी आय तो रेट <laughs> इतना हो गया।
क्या कर सकते हो। <laughs> मजबूरी है, डालना तो पड़ेगा जाने के लिए।
क्या करते हैं आप? क्या करते हैं?
शॉप है अपने।
शॉप है।
हम्म।
तो जिस हिसाब से ये महंगाई बढ़ रही है, आमदनी आपकी बढ़ रही होगी?
नहीं, कुछ भी नहीं बढ़ रही, आमदनी कम होती जा रही है महंगाई के कारण कोई निकल ही नहीं रहा ना।
तो तब आपके आप देखिए आप भी रेट बढ़ा देते होंगे
क्या रेट बढ़ाएंगे, कितना बढ़ाएंगे, बढ़ा बढ़ा के। किराना शॉप है, पच्चीस पैसे पचास पैसे का धंधा है अपना वाला, उसमें क्या होगा।
और इतने तो यहाँ बढ़ जाते हैं हर दिन,
इधर बढ़ रहे सब, इधर बढ़ते जा रहे हैं, वहाँ नहीं बढ़ रहा कोई।
बढ़ते जा रहे हैं। हाँ, यहाँ पर महिलाएं भी हैं।
पब्लिक देने का नाम
आपका क्या हाल है?
बस बढ़िया।
आपका किचन का बजट तो ठीक ठाक है ना?
ठीक ही है, अब क्या कर सकते हैं, चलाना तो पड़ेगा ही।
है? मतलब क्या मजबूरी कहें?
ले ले, मैंने भी ले ले,
अरे क्यों दिया, रहने देना, मजबूरी
मजबूर
मैंने भी दिया ना।
कहलाएगी ना, और क्या। फिर सभी मजबूर।
सब, हर हर व्यक्ति मजबूर नजर आ रहा है।
सब मजबूर सर, बहुत ज़्यादा रेट है।
इस मजबूरी से कब उभरेंगे हम?
जब मोदी जी जाएंगे जब, मुझे तो ऐसा लगता है कोई अच्छे दिन तो नहीं आए, बहुत बुरे दिन आए हैं। कोई गैस सिलेंडर बढ़ चुका है, पेट्रोल देखो एक सौ उन्नीस चला गया है।
कहा तो यही जाता है कि सरकार कोई भी हो, लेकिन
नहीं सरकार फिर एक रेट क्या करे, केंद्र करे या राज्य सरकार करे, दोनों से कुछ भी करे, जो होना चाहिए एक डिसाइड। अब तो ये चुनाव यूपी के ख़त्म हुए, इन्हें रेट बढ़ा दिए, अब बारह तेरह रुपये वैसे ही बढ़ गया, अब अभी भी पता नहीं कितना बढ़ेगा, ये है। मगर लोग परेशान है, जो पाँच छः हज़ार नौकरी करते हैं उनका क्या हाल होगा, ये है। तो रोज़ का पेट्रोल लगता ही है, अब रोज़ डलाओ एक सौ बीस का एक दिन में ख़त्म हो जाता है, ये चीज़ है।
आप रोज पेट्रोल डलवाते हैं तो टैंक फुल क्यों नहीं करवा लेते?
रोज़ डलवाता हूँ अरे सर, पैसा भी तो होना चाहिए इतना, अब आते हैं जुगाड़ करते हैं जब आता है पैसा, ऐसा है। अब ये रोज़ के लिए दो तीन हज़ार रुपये तो है नहीं सर कि रोज़ डलवाएं। अब डलवाएंगे एक लीटर डलवाएंगे, हाँ चलेगा, फिर कल फिर डलवाना पड़ेगा शाम को,
तो यानी हर दिन नौकरी और हर दिन पेट्रोल, ये तो वही बात हो गई कि प्यास लगी है तो हर दिन कुआं खोदना है।
हर रोज़ सर। वो तो है ही है सर। <laughs> तो करना ही पड़ेगा, अब क्या करें, तो जो मजबूरी भी है, इसके बिना रह भी नहीं सकते।
सब चौंकाने वाली प्रतिक्रियाएं आ रही हैं लोगों की अब तो।
हाँ, वो तो है ही।
हर दिन पेट्रोल।
अब सब चीज़ ठेके से तो हो गई।
पहले पहले एक समय था ना कि अब टैंक फुल करवा लिया, महीने भर की छुट्टी,
हाँ, अब तो क्या है, लोग अब जाना भी तो काफ़ी दूर दूर पड़ता है। सब चीज़ ठेके से तो हो गई, खर्चे बढ़ गए।
खर्चे बढ़ गए हैं।
परेशान है सर,
खर्चे बढ़ गए, उस हिसाब से आमदनी नहीं बढ़ी है।
खर्चा बढ़ गया, आमदनी नहीं, आमदनी तो वही है नॉर्मल जो थी। बहुत से लोगों के आठ हज़ार, कोई दस हज़ार, कोई छः हज़ार है, आमदनी किसी की नहीं बढ़ रही।
और पेट्रोल कितने का चल जाता है?
पेट्रोल एक लीटर सर डल जाता है पूरा, अभी डलवाऊंगा कल फिर डलवाना है, ये हाल है।
हाँ, तो आप ये ट्रेंड समझ रहे हैं लोगों का कि जिस हिसाब से पेट्रोल और डीजल की रेट में इजाफा हुआ है, उसके बाद जो हम ट्रेंड की बात करें, ट्रेंड ये कि हर दिन के हिसाब से पेट्रोल और डीजल लोग डलवा रहे हैं। आपका क्या हाल है?
रेट महंगा है सर पेट्रोल का,
अच्छा, आपने तो पूछा ही नहीं, आपने पहले ही बोल दिया है।
वो ज़्यादा ही है ना, डेली तो डलवा रहे हैं।
क्या नाम है आपका, क्या करते हैं आप?
जय सर गोविंद मिल्क में
तो अब महंगा लग रहा है आपको?
है ही महंगा सर, डेली गाड़ी चल रही है, पेट्रोल तो कुछ ज़्यादा ही महंगा है,
ज़्यादा महंगा है,
ज़्यादा हो रहा है, डेली बढ़ रहा है दो रुपये, ढाई रुपये, एक रुपये।
इतना हो रहा है। तो आप देखिए आगे भी रेट बढ़ेंगे तो फुल करवा लें टैंक आप?
पैसे भी तो हो ना उसके लिए, पैसे नहीं है।
नहीं है पैसा, नहीं। रेट कहाँ तक चले जाएंगे?
वही डेढ़ सौ के आसपास जाएगा, आप बता नहीं सकते सर ये तो।
जाएगा कब तक? और साहब आपका क्या हाल है?
जी सर।
क्या हाल है आपका?
अब हाल बेहाल है सर, अब क्या करें हम, आने जाने के लिए गाड़ी तो ले ली, लेकिन अब पेट्रोल इतना महंगा हो गया है कि अब बहुत मुश्किल हो गया है।
और डीजल पेट्रोल के बाद थोड़ा सा ऑटो का सफ़र भी समझ लेते हैं। साहब क्या हाल है आपका?
हाल तो ख़राब है साहब पेट्रोल के हिसाब से।
पेट्रोल के हिसाब से हाल ख़राब है और डीजल के हिसाब से?
डीजल तो हमें कोई अब नॉलेज नहीं है उसके बारे में, का पेट्रोल ही पेट्रोल चलाते हैं।
अच्छा, नॉलेज नहीं है। चलो पेट्रोल और डीजल दोनों छोड़ दें, उसके बाद की बात करें तो आपका क्या हाल है?
हाँ, हाल बेहाल है। जो पहले शांति थी अभी शांति नहीं है बिल्कुल भी, धंधा नहीं है बिल्कुल भी।
मतलब शांति भी नहीं है अब, नहीं है। कब से खड़ा है ऑटो आपका यहाँ पर?
अभी एक सवारी छोड़ी है हमने डेढ़ सौ रुपये की, वो भी आज छोड़ दी।
हाँ,
नहीं कल और परसों तो ऐसा गया था, सुबह से लेकर रात तक खड़े रहे थे, घर चले गए थे कल और परसों।
तो आप पर घर कैसे चल रहा होगा आपका?
हाँ चल रहा है, बच्चे लोग काम धाम करते हैं, थोड़ा बहुत उनके ज़रिए चलता है। और हमको बुजुर्ग आदमी है, घर में पड़े रह गए तो वैसे ही बीमार हो जाएंगे। बच्चे लोगों की वजह से चल जाता है, हमारे बस की नहीं है परिवार चला ले। सत्य बता रहे हैं आपको हम।
तो वही तो हाल जानने आए हैं आपका।
हाँ बिल्कुल सत्य है कि हम परिवार चला ले तो हमारे बस का नहीं है ऑटो से। ये कंडीशन है ऑटो की।
एक समय एक समय तो ऑटो वालों के जलवे हुआ करते थे।
अच्छा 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 चलता था उस समय। बत्तीस साल हो गए मेरे को चलाते हुए ऑटो भाई।
क्या बत्तीस साल का अनुभव क्या कह रहा है आपका?
बत्तीस साल का अनुभव ये है, अब ऑटो ख़त्म हो गया हमारा। तब जैसे वो सी एन जी वाले हैं, गैस वाले हैं, ओला वाले हैं, ये लोग थोड़ा सुखी हैं।
हम्म सुखी हैं कि वो भी जूझ ही रहे हैं अभी?
नहीं जूझ नहीं रहे, वो तो ठीक है, वो अपनी जगह अच्छा चल रहा है उन लोगों का।
ठीक है, तो पेट्रोल वाले ऑटो का आप समय खत्म।
पेट्रोल का समय, अब पेट्रोल है, एक सवारी में स्टेशन छोड़ना जाऊंगा सौ रुपये में, डेढ़ सौ रुपये में, एक सौ चालीस रुपये का पेट्रोल पड़ रहा है एक लीटर।
हम्म
अभी डलवा लो आप जाके ऑयल मिला के।
हम्म
एक सौ चालीस रुपये का एक लीटर पेट्रोल पड़ रहा है, तो मैं ये एक सौ चालीस रुपये की सवारी छोड़ने जाऊंगा स्टैंड स्टेशन, वहाँ से लौट के खाली तो आना ही है, सवारी मिलने का कोई चांस नहीं है, नो चांस बिल्कुल। तो उतना पेट्रोल ही जल जाता तो बचेगा क्या?
हम राजधानी भोपाल के ऑटो चालकों से बात कर रहे हैं, वो अपनी व्यथा सुना रहे हैं। और जिस तरह से हम पेट्रोल और डीजल के रेट के इजाफे की बात करें तो हर जगह परेशानी है, हर कोई प्रभावित है। हम सीधे तौर पर समझें तो सबसे ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है वो ट्रांसपोर्टेशन पर हो रहा है। और जिस तरह से लोग जो अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं तमाम कारोबार को लेकर, वो भी सीधे तौर पर उससे प्रभावित नज़र आ रहे हैं। भैया क्या हाल है आपका?
बढ़िया है।
आपका ये ठेला कैसे चल रहा है कामकाज?
हाँ। काम का
अरे आप तो आपका तो बढ़िया चल रहा होगा, गर्मी का सीजन है देखो, है तो आमदनी खूब हो रही है।
चल रहा है। आमदनी का उतना ही होता है, जितना जितना हो रहा है उससे कम हो गया।
उतना ही होता है, ज़्यादा कुछ नहीं हो पाता।
और ऐसे ऐसे ही
कम क्यों होगा? आपका तो ठीक चल रहा होगा ना?
ऐसे ही अभी का गर्मी काम है, लोग कम ही है, पता नहीं।
कम ही है। आपने कुछ बढ़ाया? रेट मेट खूब बढ़ रहा है, महंगाई बढ़ रही है,
हाँ, पंद्रह रुपये कर दिए सर,
पंद्रह रुपये हो गया अब
पंद्रह रुपये कर दिए।
तो आपका मुनाफा बढ़ गया होगा कि उतना ही है?
मुनाफा तो भर जाएगा ना, एक आध तो पंद्रह रुपये करेंगे,
अच्छा, गन्ना महंगा है क्या?
हज़ार ग्यारह सौ है,
और पहले कितने का आता था?
पहले भी आठ सौ नौ सौ रुपये।
मतलब यहाँ भी महंगाई का तड़का बिल्कुल चल रहा है, जूस में भी।
इसमें क्या
मुनाफा उतना ही है आपका।
कुछ नहीं है।
आपका क्या हाल है भैया?
जो सबका हाल है वो हमारा हाल है।
तो सबका तो बेहाल है, आपका क्या है?
ठीक है, और क्या।
क्या करते हैं आप?
ऑटो चलाते हैं।
ऑटो चलाते हैं। ऑटो कौन सा, पेट्रोल वाला कि गैस वाला?
ये गैस वाला जी, C N G gas.
C N G वाला। सुना है कि ये बड़ा प्रॉफिट वाला बिजनेस है।
प्रॉफिट वाला है, लेकिन उसके साथ वो गैस भी तो महंगी हो रही है। अभी एट्टी टू हो गई पर केजी।
हम्म हम्म वो पेट्रोल वाले भैया बता रहे थे, वो पेट्रोल से ऑटो चलाते हैं कि वो तो सी एन जी वालों के तो मज़े मज़े हैं,
और बाकी हाँ, प्रॉफिट है ना उसमें।
प्रॉफिट है,
हाँ, खूब प्रॉफिट, अच्छा प्रॉफिट।
बस सी एन जी महंगी ना हो
अब वो तो सबके साथ महंगाई चल रही है, अपने साथ भी चलेगी।
चलेगी। तो ऐसे जो रेट बढ़ते हैं पेट्रोल के, क्या सी एन जी के भी बढ़ेंगे क्या?
जी हाँ, अभी तीन महीने में तीन बार बढ़ चुके हैं, अभी डायरेक्ट पाँच रुपये बढ़े इस पर।
सीधे पाँच रुपये का इजाफा।
जी।
आप समझ रहे हैं कि जो मार्केट का ट्रेंड, पेट्रोल से जो ऑटो चलते हैं उनका ये कहना है कि सी एन जी वाले के मज़े हैं, कम खर्चे में अधिक वहाँ पर मुनाफा है। लेकिन यहाँ भी हम बात करें तो तीन बार सी एन जी के रेट में इजाफा हो चुका है और एक बार तो सीधे तौर पर पाँच रुपये बढ़े हैं। क्या हाल है भैया आपका?
ठीक है, कुछ नहीं,
क्या करते हैं आप? जी ठीक ठाक है अभी महंगाई वगैरह सब कंट्रोल में है? नहीं है। आपका क्या हाल है दादा? क्या करते हैं आप? क्या करते क्या है?
किसानी।
किसानी करते हैं। कहाँ से आए आप?
अरे
भोपाल से ही है बाहर से? बाहर से हैं?
हाँ, बाहर से।
तो अब खेती किसानी में तो खूब लाभ है,
हाँ, बहुत लाभ
हैं? नहीं, दिल की बात बताना, आपके साथ सच बताना। डीजल महंगा हुआ है क्या? अब जो लागत है बढ़ जाएगी?
नहीं, बस ठीक है और क्या, जैसा भी है।
ठीक है, किसान तो हर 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 परिस्थिति में समझौता कर लेते।
हाँ, तैयार रहते हैं वो तो।
आ, थोड़ा सा बाज़ार का ट्रेंड भी समझते हैं और यहाँ पर कुछ कस्टमर हैं, व्यापारी भी हैं, उनके बीच चलते हैं। इलेक्ट्रिकल की दुकान, और अब इस समय तो गर्मी का सीज़न है साहब, अभी तो ठीक चल रहा होगा आपका?
बढ़िया चल रहा, खुश हैं,
खुश हैं? सीज़न कैसा है इस बार का?
बहुत अच्छा।
अच्छा है,
दो साल बेकार हो गए तो वो सब इस इस साल सभी काम करा रहा है।
अच्छा चल रहा है।
बढ़िया।
इसमें जो तमाम महंगाई चल रही है, पेट्रोल डीजल, इलेक्ट्रिकल आइटम है, ये ये तो महंगे नहीं हुए
बीस परसेंट कम से कम रेट बढ़ गए छः महीने के अंदर।
छः महीने के अंदर।
जो वायर छः सौ रुपये का बंडल था वो एक हज़ार का हो गया छः महीने के अंदर, कोरोना काल से अब तक।
ये अचानक ऐसा क्यों हुआ?
ये पेट्रोल की कीमत बढ़ने से और रेजिन, प्लास्टिक, सब चीज़ों के रेट बढ़ गए।
छः महीने में बीस प्रतिशत।
बीस से भी ज़्यादा। कॉपर में तो बहुत तेज़ी आ गई, छः सौ रुपये किलो की चीज़ एक हज़ार रुपये किलो हो गई है।
देखिए आप, हम व्यापारी से समझ रहे हैं, वो बता रहे हैं कि पिछले छः महीने की बात करें, कॉपर की आ, जो चीज़ छः सौ रुपये में आती थी वो अब हज़ार रुपये में आ रही है। आप, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि महंगाई में कितना अधिक इजाफा हुआ है। फिलहाल आपका मुनाफा अभी तो कम तो नहीं हुआ, उतना ही है ना?
मार्जिन कम होता जा रहा है,
मार्जिन कम हो रहा है अब।
मार्जिन कम हो रहा है।
क्या कंपनी में कंपटीशन होगा?
दुकानदारों में कंपटीशन ज़्यादा, दुकानें ज़्यादा हैं, बिजनेस कम है तो कंपटीशन ज़्यादा कर रहे हैं।
देखिए मार्केट को समझे हम तो जो कहा जाता है कि पेट्रोल एक पैसे बढ़ा तो महंगाई उससे कई गुना बढ़ जाती है। और हमने जो इलेक्ट्रिकल दुकान से समझा, सीधे तौर पर बता रहे हैं वो कि कितना अधिक जो महंगाई है वो बढ़ रही है और लोग क्या परेशान हैं। इस समय हम एक शॉप पर हैं। भैया क्या हाल है आपका?
ठीक है जी।
बढ़िया है। गर्मी का सीज़न है, अभी तो ठीक चल रहा है कारोबार?
हाँ ठीक है जी।
ठीक है। महंगाई कुछ आगे तो नहीं बढ़ी, उतनी ही है?
नहीं, महंगाई तो बहुत बढ़ गई है।
बढ़ गई है।
हाँ,
और आपका मुनाफा?
मुनाफा तो उतना ही है जितना होता था, लेकिन महंगाई बढ़ गई है।
हाँ, मतलब आपकी कैपिटल थोड़ी ज़्यादा लगेगी अब।
हाँ बिल्कुल।
ये आपका जो आप तमाम आइटम्स हम देख पा रहे हैं, किराने के सामान है यहाँ पर, जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो उपयोग होता है, ये पेट्रोल डीजल कुछ कुछ पैसे बढ़ रहे हैं, तो इस पर भी इफेक्ट पड़ता है क्या कोई?
जी जी बिल्कुल। हाँ, इफेक्ट पड़ता है ना, जो लेके आते हैं हमारे पास वो थोड़ा सा महंगा देते हैं सामान।
हम्म
पेट्रोल महंगा है, डीजल महंगा है, उस चक्कर में उससे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है।
हम्म पड़ता है सीधे तौर पर।
जी बिल्कुल। और तेल के रेट वैसे ही बढ़ गए हैं, सोयाबीन तेल महंगा हो गया है, सब चीज़ें बहुत महंगी हो गई हैं।
महंगाई चल रही है।
जी बिल्कुल।
आप क्या हाल है भैया आपका, क्या करते हैं आप?
बढ़िया भैया। मैं मार्केटिंग का काम है।
अच्छा, मार्केटिंग का है। तो आप तो बेहतर समझते होंगे कि अभी एक महीने पहले कितने में थी सामान, एक महीने बाद कितना होगा। ये जो पैसों में बढ़ता है पेट्रोल, खासतौर पर डीजल, तो क्या रेट बढ़ जाते हैं कि?
उससे ऑटोमेटिक सब चीज़ पे इफेक्ट पड़ता है, हर चीज़ का रेट बढ़ जाता है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट उसी से, मशीनें उसी से सब चलती है, मैन्युफैक्चरिंग उसी से होता है मशीनों से, तो रेट हर चीज़ के ऊपर जाते हैं।
हम्म तो
सब गुड्स पे नए एम आर पी, नए रेट है। अब
हम समझ समझने का प्रयास कर रहे थे, कहाँ तक जाएगी ये महंगाई,
अब इसका तो कुछ कह नहीं सकते।
नहीं कह सकते।
डेली रेट बढ़े तो डेली महंगाई तो बढ़ेगी, डिपेंड पेट्रोल और उस पर ही है, डीजल पे।
आप चूँकि आप उस जिस फील्ड से हैं, अभी हम बात करें बाज़ार में, कंपनी प्रॉफिट में जा रही है, सामान जो है खपत ज़्यादा हो रही है उतनी ही हो रही है, पिछले हम एक दो साल की तुलना करें तो कितना अंतर आए?
खपत तो उतनी है, खपत में तो कोई वो नहीं है, पर कंपनी कंपनी तो फ़ायदे में जाती है क्योंकि वो रेट बढ़ा देती है अपने।
हाँ, कंपनियां रेट बढ़ा देती हैं, सीधे तौर पर इफेक्ट होता है जनता के ऊपर।
डीजल का रेट बढ़ा तो हाँ, जनता के ऊपर आता है, पूरा बोझ जनता के ऊपर आएगा। अगर रेट बढ़ेंगे तो जनता को ही पे करना है। शॉपकीपर का भी मार्जिन वही है, हम लोग का भी मार्जिन वही है, पर इफेक्ट जनता पे।
बस ये हो जाता है कि महंगाई बढ़ जाती है, खर्चे बढ़ जाते हैं हम लोगों के।
हाँ, हर चीज़ का रेट, कैपिटल ज़्यादा लग जाती है मेन सबसे ऊपर।
हम्म हम मार्केटिंग के लिहाज से बात करें तो सीधे तौर पर जो सीधा असर है वो सबसे अधिक असर है जनता पर। जनता सबसे अधिक प्रभावित होती है। लेकिन इस जिस तरह से कहा जा रहा है कि अभी भी जो पेट्रोल है, डीजल है, इसके हर दिन जो पैसे पैसे बढ़ रहे हैं, ये हर दिन बढ़कर रुपये में बदल रहे हैं और जैसे जैसे ये इजाफा होगा वैसे वैसे ही महंगाई और बढ़ेगी। और कुछ लोगों तक तो ये मानना है कि जल्द ही पेट्रोल डेढ़ सौ रुपये प्रति लीटर हो सकता है। कैमरामैन लवनी सैनी के साथ राकेश चतुर्वेदी, न्यूज़ चौबीस भोपाल।